हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से एक नई वीडियो पर। तो दोस्तों बहुत सारे स्टूडेंट ये कहते हैं कि भाई कलकत्ता हाई कोर्ट में कोई भी diploma in pharmacy exit exam को लेकर कोई केस पड़ा ही नहीं है। तो भाई आज उन लोगों के लिए स्पेशली ये वीडियो है। सारा कुछ देखो डिटेल में बताऊंगा क्या है कलकत्ता हाई कोर्ट में पड़े हुए Exit Exam की अपडेट और क्या हुआ था कल की सुनवाई में, कब तक आपका फैसला आ सकता है और आगे बहुत सारी डिटेल में देखो इस वीडियो में बात करनी है। तो दोस्तों सबसे पहले आपसे शुरू से शुरुआत करते हैं भाई कि शुरू से लेकर अभी तक की क्या अपडेट है। तो भाई यहाँ पर देख सकते हो ये कलकत्ता हाई कोर्ट का है। अब यहाँ पर बता दूं केस टाइप WPA है, फिलिंग नंबर यहाँ पर देख सकते हो, कितनी तारीख को आपका केस फाइल हुआ था, बारह नौ चौबीस को यहाँ पर आपका केस फाइल हो गया था। केस का स्टेटस आप यहाँ पर चेक कर पा रहे हो। फर्स्ट हियरिंग आपकी 20 सितंबर को हुई थी, ठीक है। अब दोस्तों आगे बात करते हैं कि पिटिशनर और एडवोकेट कौन है। तो रोहन पाल एंड एडवोकेट आपके हैं विश्वजीत सरकार, ये आपके पिटिशनर और एडवोकेट हैं। अब यहाँ पर आपने देखा होगा यूट्यूब चैनल पर काफ़ी कि भाई आज की हियरिंग में क्या हुआ, 25 तारीख की हियरिंग में क्या हुआ या 26 तारीख की हियरिंग में क्या हुआ, वो सारी हियरिंग कहाँ से आती है, यहाँ पर स्टेटस अपडेट होता है। सबसे पहले तो आपको बता दूं कि जो जज हैं वो है ऑनरेबल जस्टिस जयसेन गुप्ता, जिनके अंडर में ये केस देखा जा रहा है। अब आपको बता दें कि देखो 20 तारीख को, 23, 24, 25, 26, 27 और 30 तारीख को ये आपकी यहाँ पर हियरिंग की जो डेट वगैरह थी। और यहाँ पर विभिन्न मुद्दों पर देखो बातें रखी गई थी, कभी काउंसिल ने अपनी बातें रखी, कभी यहाँ पर जो हमारे वकील हैं उन्होंने यहाँ पर बातें रखी, तो इसी को लेकर यहाँ पर हियरिंग वगैरह चल रही है। अब यहाँ पर आपको मैंने जज भी बता दिए भाई कौन जज है हमारे। अब दोस्तों आगे बात करते हैं कि कल की हियरिंग में हुआ क्या था। तो भाई कल की हियरिंग में देखो यहाँ पर तीस नौ दो हज़ार चौबीस की हियरिंग में क्या हुआ। सबसे पहले तो देख लो जो इंस्ट्रक्शंस है वो filed on behalf of the Pharmacy Council of India is taken on record. Copy वगैरह जो है वो हैंड ओवर कर दी गई हैं पिटिशनर वगैरह को। तो दोस्तों यहाँ पर पीसीआई के वकील की तरफ से उन स्टूडेंट ने जो केस किया था उसके आधार पर कुछ बातें निकल कर आई हैं। तो भाई उन्होंने ये बोला है कि भाई हमने जो है यहाँ पर आठ आठ बाईस को कुछ हमने निर्णय विचार किया था, वो आपके इस साइड में रहे, ठीक है। अब उसके बाद उन्होंने, जैसे आपको पता है कि भाई आपका Exit Exam जो है वो फ्यूचर टाइम के लिए पोस्टपोन्ड हुआ है, तो उसके बाद यहाँ पर कुछ विचार इन्होंने अपने एनेक्सर वन या इनक्लोज्ड वगैरह कुछ करा है, वो आप यहाँ पर देख पा रहे हो। जैसे पहले उन्होंने क्या कहा था भाई आपके तीन पेपर होंगे, उसके बाद अब एक पेपर की बात चल रही है। यहाँ पर उन्होंने देखो सब्जेक्ट के नाम भी आपके मेंशन कर रखे हैं। उसके बाद फिफ्टी परसेंट मार्क्स आपके पहले भी थे, अब भी यही होगा। उसके बाद आपको जो है पहले आपको हर पेपर में पास होना था, यानी कि आप तीन पेपर दे रहे हो, तीनों में आपको पास होना जरूरी है। यहाँ पर अगर आप एक में पास होते हो तो पास हो जाओगे। उसके बाद यहाँ पर कुछ बातें इन्होंने ऐसी बोली थी। उसके बाद अब है justification, justification for the proposed amendment, यानी कि भाई अब यहाँ पर जो जस्टिफिकेशन है वो देख लो क्या हो सकता है। जो आपका अब जो आपने पीसीआई ने जो आपका मिनिस्ट्री जो आपकी है हेल्थ मिनिस्ट्री के अंडर अप्रूवल में जो चीज़ें दी गई हैं उसमें अमेंडमेंट क्या हो सकता है। यहाँ पर उन्होंने ये बोला है कि भाई तीन दिन के अंदर दो लाख लोगों का एग्ज़ाम लेना बहुत बड़ा यहाँ पर बात है, ठीक है। उसके बाद ये ऐसा होगा कि भाई फाइनेंशियल बर्डन जो है वो इंक्रीज हो रहा है स्टूडेंट पे, सबसे बड़ी बात। फिर उसके बाद यहाँ पर दो चार बातें और भी लिखी हैं, मुझे ये नहीं लगता इतनी इंपॉर्टेंट है। फिलहाल यहाँ पर इन्होंने ये बोला है कि पंद्रह दिन को अंदर आपको निर्णय लेगा ना होगा पीसीआई वालों को कि भाई क्या करना है इन्हें आगे इसके बारे में। यही सारा कुछ है। उसके बाद यहाँ पर और भी चीज़ें देखने को आपको मिल जाएंगी। यह जो है आपको हमारे TELEGRAM चैनल पर मिल जाएगा, वहाँ से आप इसको देख लेना। उसके बाद और दो चार बातें यहाँ पर लिखी है, जैसे also the council has requested to the health ministry for reconsideration, यानी कि हेल्थ मिनिस्ट्री को रिकंसिडरेशन के बारे में बोला है कि भाई आप दोबारा विचार करो इसके बारे में, जो Exit Exam का जो नोटिस है इसके बारे में, यहाँ पर चीज़ें चेंज होनी है या क्या होना है। भाई चेंज तो अब होगा, ये आप पक्का मान के चलो, क्योंकि यहाँ पर जो इस तरीके से यहाँ पर केस में बातें हो रही हैं या जो अब आप बातें सुन रहे हो, देख रहे हो, इसका प्रभाव तो देखो अब पीसीआई के ऊपर पड़ रहा है। तो हो सकता है कि जल्दी हमें कोई भाई नया चीज़ यहाँ पर देखने को मिल जाए। अब रही बात फैसले की, तो फैसला दोस्तों आपका आज को सुनने में आ रहा है कि आज एक तारीख यानी एक अक्टूबर है और आज यहाँ पर फैसला आ सकता है। ये उम्मीद सिर्फ जताई जा रही दोस्तों, आ जाएगा इसकी गारंटी नहीं है, क्योंकि हमें भी पता है भाई कोर्ट का क्या सीन रहता है, तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख वाला सीन हमेशा से रहते आया है और ये केस ऐसे ही बढ़ते चले जाते हैं। तो हम देखो अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रहे हैं भाई कि इसमें जल्दी से जल्दी हमें कोई ना कोई यहाँ पर हमारे अंडर में ही कोई, हमारे फेवर में कोई फैसला आ जाए और भाई हम लोग केस जीत जाएं और Exit Exam होगा या नहीं होगा या फीस कम होगी नहीं होगी, ये सब चीज़ों पर भाई जल्दी से हमें सारे आंसर इसके मिल जाएं, ये केस जैसे ही सॉल्व हो जाएगा वैसे ही। देखो ये जो कुछ बातें हैं, जो कुछ यहाँ पर ये चीज़ें जो है ना, ये आपको हमारे TELEGRAM चैनल पर प्रोवाइड करा दी जाएंगी, वहाँ से आप देख लेना और डिटेल में दोस्तों स्टडी कर लेना कि भाई केस में क्या क्या चीज़ें हो रही हैं। ये सब दोस्तों इस वीडियो में बताना तो पॉसिबल नहीं है, इसीलिए बता रहा हूँ। अब दोस्तों बात करते हैं आप लोगों के सपोर्ट की ज़रूरत क्यों है। तो भाई देखो यहाँ पर सबसे पहले आपको बता दूं कि केस जो है ना कोलकाता हाई कोर्ट में वो स्टूडेंट के द्वारा ही किया गया था और स्टूडेंट पे हमेशा ही दोस्तों फाइनेंशियली प्रॉब्लम रहती है। अब दोस्तों आप लोगों का सपोर्ट इसमें चाहिए है कि केस में पैसे की ज़रूरत पड़ रही है और आप लोगों से पैसा चाहिए। अब भाई देखो बहुत सारे लोग हैं जो नहीं कर रहे हैं, अभी तक दोस्तों मेरे पास एक भी पेमेंट नहीं आया है जो मैं दोस्तों आगे वकीलों को फॉरवर्ड कर पाऊँ। तो दोस्तों यहाँ पर आपको एक नंबर दिया जा रहा है व्हाट्सअप का, इस पर सिर्फ आप व्हाट्सअप पर मैसेज करिएगा और आप यहाँ पर मेरे से केस की अपडेट पूछ लीजिएगा कि भाई केस में क्या चल रहा है, ठीक है। और आप पूरा सब कुछ जानने के बाद ही आप चाहें तो पेमेंट कर सकते हैं और भाई आप चाहें तो नहीं कर सकते हैं, वो टोटली आपके मन पर है। यहाँ पर मैं कोई ज़बरदस्ती आपसे नहीं कह रहा हूँ कि आपको पेमेंट करना ही है। अगर आप चाहते हो भाई केस में कोई उपलब्धि हासिल हो जाए, कुछ अच्छा आप लोगों के लिए निकल कर आ जाए Diploma In Pharmacy के जो स्टूडेंट हैं उनके लिए, तो भाई आप ज़रूर सौ, दो सौ, पाँच सौ या हज़ार रुपये तक का जितना भी आप कंट्रीब्यूट कर सकते हैं करिए। इसका जो प्रूफ दोस्तों होगा वो सब आपके साथ शेयर किया जाएगा, ताकि आपको ये ना लगे कि ये कोई पैसा जो है वो गलत जगह जा रहा है, ये केस में नहीं जा रहा है। इसीलिए दोस्तों आपका सारा जो ट्रांजैक्शन होगा वो सारा आपके साथ शेयर किया जाएगा। फिलहाल उसके लिए आपको पहले ट्रांजैक्शन करने होंगे, पैसे देने होंगे ताकि वो वकीलों तक पहुंच जाए और केस में आगे हमको कुछ अच्छी चीज़ें देखने को मिल पाए। देखो आप लोगों का सपोर्ट चाहिए है। यहाँ पर वेस्ट बंगाल के जो स्टूडेंट हैं उनके ग्रुप्स बने हुए हैं, वो वहाँ पर देखो सपोर्ट कर रहे हैं, ठीक है। अब दोस्तों रिजर्व जो था अभी तक पैसों का, अब वो सारा इतनी हेयरिंग होने के बाद ख़त्म हो चुका है। अब आप लोगों से यहाँ पर यूपी के हो गए या अदर जो झारखंड के हो गए या अदर जो राज्य हैं उनके भी स्टूडेंटों की अब हेल्प यहाँ पर लगेगी। देखो आप लोगों के ही हेल्प के लिए यहाँ पर ये चीज़ें हो रही हैं। अगर आप लोग भी यहाँ पर सपोर्ट नहीं करोगे तो कोई फ़ायदा नहीं है भाई इस केस का भी, और आप फिर वही उनसठ सौ रुपये में भाई पेमेंट करना और अपना Exit Exam देना, फिर बाद में वो नहीं निकलेगा, फिर आप दोबारा उनसठ सौ देना। जहाँ आप उनसठ सौ दे रहे हो वहाँ आप पाँच सौ या हज़ार रुपये या सौ दो सौ रुपये भी देखकर आप यहाँ पर थोड़ा सा वकीलों की हेल्प और उन स्टूडेंट की हेल्प कर सकते हो जो कि यहाँ पर केस में अपना अवेयरनेस दिखा रहे हैं, जो केस में बिल्कुल फुल्ली इन्वॉल्व हैं। तो यही रहा दोस्तों सारा कुछ। आपको व्हाट्सअप नंबर यहाँ पर दिया जा रहा है, इस पर मैसेज करना और जानकारी ले सकते हो। तो दोस्तों बाकी जो अपडेट होंगी इस केस को लेकर आपको इस वीडियो में आगे आपको इस चैनल पर भी बताई जाएंगी और चैनल पर ढेरों सारी वीडियोज़ अब इसके रिगार्डिंग ही आया करेंगे। तो दोस्तों मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखें, सुरक्षित रहें।